उसके दोस्त उस पेड़ की ओर बढ़े और आम तोड़ने लगे। वे बहुत खुश थे क्योंकि आम बहुत ही स्वादिष्ट थे। परंतु जब वे आम तोड़कर खाने के लिए वापस आए तो उन्होंने देखा कि एक भालू वहां खड़ा है और उनके आमों को छीनने की कोशिश कर रहा है क्योंकि वो बगीचा उस भालू का था। बिल्लू और उसके दोस्तों ने भालू को रोका और कहा, ये हमारे आम हैं, हमने इन्हें तोड़ा है, इन्हें हमें खाने दो। भालू ने मुस्कराते हुए कहा, मैं इन आमों को नहीं छोड़ सकता क्योंकि ये मेरे दोस्तों के लिए हैं। बिल्लू और उसके दोस्तों ने अपनी गलती को समझा। वे जान गए कि दूसरों की संपत्ति और अधिकार का सम्मान करना चाहिए।